Who are you? What are you?
I am a devil of my word.
तो आज का वीडियो devil के ऊपर होने वाला है। कल रात को यूट्यूब पर स्क्रॉल करते हुए एक नोटिफिकेशन आया और devil हमारे सामने।
अबे ऐसे चीजी डायलॉग मारना बंद कर और सीधे सीधे बता।
ठीक है तो कल Lucifer season five part B का ट्रेलर लॉन्च हो गया है, जो कि प्रोबेबली आप लोगों ने देख ही लिया होगा और आज हम यहाँ उसका Breakdown करने जा रहे हैं।
वो सब तो ठीक है, लेकिन ये सीजन फाइव पार्ट भी क्या होता है?
अबे सीजन फाइव की पूरी स्टोरी माइकल पर बेस्ड है और माइकल की स्टोरी को पूरे 16 पार्ट में डिवाइड किया गया है, लेकिन एक ही सीजन में पूरे 16 एपिसोड बहुत ज्यादा हो जाते, इसलिए पूरे सीजन को ही दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया।
तो पिछले लॉकडाउन का सहारा सीजन फाइव पार्ट वन था और इस लॉकडाउन का सहारा सीजन फाइव पार्ट बी होगा। तो वैसे तो फिर इसके सीजन वन में तेरह, सीजन टू में अठारह और सीजन थ्री में छब्बीस एपिसोड हैं, तो वो सब भी ऐसे ही पार्ट में होने चाहिए थे।
अब इतना कंफ्यूजन है तो थोड़ा lucifer सीजन स्टार्ट कैसे हुई इसके बारे में बात कर लेते हैं। शुरुआत में lucifer टीवी सीरीज जैसे आता था,
मतलब सास बहू वाले सीरियल जैसे।
हाँ वैसा ही कुछ समझ ले। lucifer के फर्स्ट और सेकंड सीजन तो काफी अच्छे चले, लेकिन प्रॉब्लम थर्ड सीजन से हुई। इसके थर्ड सीजन के लंबे लेंथ के कारण ही पूरे पूरे थर्ड सीजन की बैंड बज गई, जिससे हुआ ये कि इसके थर्ड सीजन को ही लास्ट सीजन बनाने का फैसला कर लिया गया था। और तभी फिर netflix ने इसके डिस्ट्रीब्यूटिंग राइट्स को खरीद लिया और इस पर अच्छा खासा पैसा लगाया और फिर इसका सीजन फोर हमें netflix पर देखने को मिला, जिसको क्रिटिक्स से और पब्लिकली बहुत ज्यादा फेम मिला। तो ये तो हो गई बकवास की बातें, अब बात कर लेते हैं कुछ काम की।
तो अब चलते हैं ट्रेलर Breakdown की तरफ।
तो lucifer जो कि एक dc comic बेस्ड कैरेक्टर है, उसी पर ये सीरीज बेस्ड है। अगर आपने इसकी सीरीज नहीं देखी है तो आपके लिए सजेशन है कि
अभी तक कर क्या रहे हो? इंस्टाग्राम के रील्स के ठुमके छोड़कर थोड़ा इस पे भी ध्यान दो।
lucifer की सीरीज को हम बहुत ही अच्छा या एक मास्टरपीस तो नहीं कह रहे हैं, लेकिन ये एक अच्छी और इंटरेस्टिंग सीरीज है जिसके हर एक एपिसोड के एंडिंग पर आपका सीरीज पर इंटरेस्ट बढ़ता जाएगा। और जैसा कि हमने पहले ही बताया कि ये एक टीवी सीरीज थी, तो इसकी पेस्टिंग भी एक टीवी सीरीज जैसे ही है। मतलब मेन lucifer की स्टोरी बैकग्राउंड पर चलती है और हर एक एपिसोड में एक नया क्राइम दिखाया जाता है।
उस क्राइम से अपन को बिल्कुल मतलब नहीं रहता, लेकिन lucifer की स्टोरी भी साथ साथ बैकग्राउंड में चलते रहती है, तो क्राइम को देखने में इंटरेस्ट तो आ ही जाता है।
हर एक एपिसोड के एंड में कुछ ऐसा कर ही दिया जाता है जिससे नेक्स्ट एपिसोड के लिए हाइप एकदम से बढ़ ही जाती है। लेकिन सीजन फोर से lucifer पर जिसे हम देखना चाहते हैं उस स्टोरी पर मेन फोकस किया गया है और अब ये दो लास्ट सीजन ही आने बाकी हैं। तो
उम्मीद है lucifer के स्टोरी में ही ज्यादा और क्राइम में कम फोकस किया जाएगा।
हाँ, we totally recommend this series, क्योंकि इस सीरीज को देखते टाइम आपको पता चलेगा कि जैसे lucifer के कैरेक्टर को लिखा गया है एकदम लाजवाब। lucifer की पर्सनालिटी और डिटेक्टिव और lucifer के बीच का लव एंगल जो दिखाया गया है वो ही इसका मेन अट्रैक्शन है।
वो तो है ही, लेकिन इसमें दिखाया हर एक कैरेक्टर इंटरेस्टिंग है और मेरे लिए सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग कैरेक्टर डॉक्टर का है। शुरू के तीन सीजन में जो डॉक्टर और लूसी की केमिस्ट्री दिखाई गई है ना, नेक्स्ट लेवल।
और इसमें दिखाए गए हर एक फीमेल कैरेक्टर अपना एक अलग ही जगह बना लेते हैं, जैसे कि मिस लोपेस को ही ले लो, और अपनी मेज तो सेक्सी है ही,
तो कुल मिला के अपन ये कहना चाह रहे हैं कि ये सीरीज ऑसम है और अगर आपने इसकी पहले की सीरीज नहीं देखी है तो ये आने वाली सीरीज नहीं समझ आएगी, तो आपको पहले पिछले के सीजन से देख लेने चाहिए,
जो कि आपने देख ही लिए होंगे। तो यहाँ उन पिछले सीरीज के कुछ स्पॉयलर्स हो सकते हैं।
तो मास्क लगा कर बैठिए क्योंकि कोरोना और स्पॉइलर कभी भी मिल सकते हैं।
और अब ट्रेलर ब्रेकडाउन की ओर बढ़े तो वैसे इसमें ब्रेकडाउन करने जैसा कुछ ज्यादा है नहीं, क्योंकि इसकी स्टोरी स्ट्रेट है और अगर ज्यादा अंदर गए तो कहीं ये सीरीज आपके लिए स्पॉइल ना हो जाए, लेकिन फिर भी कुछ डिटेल के बारे में बात कर लेते हैं।
तो ये सीरीज वहीं से स्टार्ट होती है जहां से सीजन फाइव पार्ट वन खत्म हुई थी, यानी गॉड माइकल, लूसी और अमेनाडिल के फाइट को बीच में ही रोक देते हैं।
और गॉड जो कि lucifer का पापा है वो रिटायर होने चाहते हैं, मतलब लिटरली सोचो भगवान ये कहने कि नहीं भाई अभी नौकरी मेरे को जम नहीं रही है, और फिर Lucifer be like I am going to be a god.
और फिर ये पूरा लोचा शुरू होगा। माइकल सारे आर्कएंजल की टीम बनाएगा और lucifer से फाइट करेगा गॉड बनने के लिए।
वैसे तो ये इस सीरीज की बेस स्टोरी होगी, लेकिन स्टार्टिंग के तीन चार एपिसोड में lucifer, गॉड और उसके पूरी फैमिली के बीच का ड्रामा दिखाया जाएगा, जो कि मोस्ट डिसफंक्शनल फैमिली है इस पूरे क्रिएशन के। और lucifer के डैड इस अर्थ की बोलचाल सीख रहे हैं, लेकिन उन्हें यहाँ के बारे में कुछ पता ही नहीं है।
वो गॉड है, उसने ही सब कुछ बनाया है और उसे ही नहीं पता यहाँ क्या चल रहा है। ये बात थोड़ी हजम नहीं हुई। गॉड भी लाइक मैंने ही सब कुछ बनाया है और अब तुम मुझे समझाओ कि यहाँ क्या चल रहा है।
Lucifer season five part B के एपिसोड के नेम तो पहले ही रिलीज कर दिए गए हैं, जिसमें एपिसोड नाइन का नेम है फैमिली डिनर, जो कि यहाँ हमें दिख ही रहा है, और एपिसोड टेन है ब्लडी सेलेस्टियल कैरोके जैम, जिसमें cloe deker और लूसी को कैरोके के साथ डांस करते हुए हम देख ही सकते हैं,
नेक्स्ट एपिसोड का टाइटल है रेस्टिंग devil फेस, जिसमें हम lucifer के असली ब्लडी चेहरे को देख सकते हैं। और एपिसोड 12 का टाइटल है डैनियल एस्पिनोजा, नंगा और डरा हुआ।
जो कि यहाँ पर डरा हुआ तो लग रहा है, लेकिन नंगा इस पर थोड़ा डाउट है। Episode thirteen little harmless stalking और episode fourteen nothing last forever.
Episode 15 का टाइटल है is this really how it's going to end. और इसी एपिसोड में माइकल और lucifer का ये जबरदस्त बैटल हमें देखने को मिलेगा। और इस सीजन का फिनाले एपिसोड 16 का टाइटल है a chance at a happy ending.
इस ट्रेलर में lucifer अपने डैड से उसके और क्लोई के बीच के रिलेशनशिप के बारे में बात कर रहा है। मतलब वो क्लोई का नाम तो नहीं लेता, पर वह कहता है आवर रिलेशनशिप, मतलब ये लूसी और उसके डैड के बीच की रिलेशनशिप के बारे में भी हो सकता है, लेकिन प्रोबेबली यहाँ lucifer और क्लोई के बीच की रिलेशनशिप के बारे में बात हो रही है, जो कि अपने रिलेशनशिप को वैसे ही आगे रखना चाहते हैं।
जहां तक ट्रेलर में देख सकते हैं कि इस सीरीज में नाच गाने को भी प्रॉपर जगह दिया गया है। लगता है बॉलीवुड से कुछ ज्यादा ही इंस्पायर हो गए हैं ये।
ये पूरा सीरीज lucifer के डैड यानी गॉड के रिटायरमेंट पर और नए गॉड चुने जाने पर है, और कोई भी आर्केंजल नया गॉड बनेगा, और ये सब lucifer के नए गॉड बनने की तरफ इशारा करता है।
और Lucifer be like I will be the new god and rewrite the all rules of heaven.
तो बेसिकली ये नए गॉड बनने के लिए बगावत और लड़ाई पर फोकस करेगा। और इस सीन में गॉड lucifer के फेस को जज कर रहे हैं कि
ओ मेरा बेटा ऐसा दिखता है।
गॉड ज्यादा कुछ बोले बिना बता रहे हैं कि ये रास्ता उसी का चुना हुआ है, और या ये कोई टेस्ट भी हो सकता है कि lucifer गॉड बनने की काबिलियत रखता है कि नहीं। lucifer का सीजन सिक्स भी नेक्स्ट ईयर आने वाला है, जो कि फाइनल सीजन होगा इस पूरे सीरीज का। तो सीजन फाइव पार्ट बी का एंडिंग भी कुछ सीजन फोर टाइप हो सकता है, जहां lucifer को क्लोई को छोड़कर वापस हेल में जाना पड़ता है। वैसा ही कुछ यहाँ भी, मतलब lucifer तो गॉड बन जाएगा, लेकिन वो सिर्फ हेल या हेवन पर ही अटक कर नहीं रहना चाहता। तो ऐसा ही कुछ क्लिफ एंगल में सीजन फाइव का एंड होगा, जहाँ lucifer को हेल, हेवन या क्लोई में से किसी एक को चुनना होगा।
ये जस्ट एक थ्योरी है।
और वहीं दूसरी तरफ इसका लास्ट टाइटल हैप्पी एंडिंग है। तो ऐसा भी हो सकता है कि lucifer फाइट तो जीत जाए पर वो गॉड न बने और अर्थ पर ही क्लोई के साथ रुक जाए और क्लोई के साथ एक नॉर्मल जिंदगी जिए।
अगेन ये भी जस्ट एक थ्योरी है, don't take it seriously.
और फाइनली एक बड़ा न्यूज निकल कर आ रहा है कि जस्टिस लीग डार्क सीरीज आने वाला है, जो कि एचबीओ पर स्ट्रीम होगा, जिसमें कि जॉन कॉन्स्टेंटीन और डीसी के डार्क यूनिवर्स के बहुत से कैरेक्टर हमें दिखाए जाएंगे। पर हाँ, ये वो मूवी वाला कॉन्स्टेंटीन नहीं होगा, इसके लिए कोई नया कास्ट किया जाएगा। और हो सके तो आगे फ्यूचर में lucifer और कॉन्स्टेंटीन का क्रॉस ओवर भी हमें दिखाया जा सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही।
So thank you and stay safe, keep watching Popcorn with us.